राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gulab jamun की एक आसान रेसिपी। जब भी कभी त्योहारों का जो सीज़न शुरू होता है तो सबसे ज़्यादा मिठाइयों पर बहुत ही ज़्यादा मतलब कि क्या बोलते हैं ना, हम डिपेंड रहते हैं कि मिठाइयाँ तो हमारे घरों में बनती बनती है, जिसमें gulab जामुन एक मेन सा हो गया है। ये खाना तो सभी को पसंद है, लेकिन बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बहुत बार हम बनाते हैं, इसमें गांठें बन जाते हैं, ये फ्लैट हो जाती है और खाने में अच्छे नहीं लगते हैं या वो स्वाद नहीं आता है जो अक्सर हलवाई के या फिर मार्केट के gulab जामुन में आता है। सबसे बड़ी बात ये भी है कि हमारा बजट नहीं होता है। gulab जामुन अक्सर खोए के बनाए जाते हैं और खोया दूध से बनाया जाता है और दूध मिलना सभी के यहाँ पे मुश्किल हो रहा है। तो चलिए gulab जामुन की एक आसान सी रेसिपी को शुरू करते हैं जो कि बहुत ही कम बजट में और बहुत ही जल्दी से बन के तैयार हो जाएँगे। यहाँ पर मैं ये gulab जामुन का प्रीमिक्स ले रही हूँ और ये 175 ग्राम अस्सी रुपये में आ जाता है। मतलब अस्सी रुपये में 30 से 40 हमारे gulab जामुन बनके तैयार हो जाते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर चाशनी तैयार कर रही हूँ। यहाँ पर ये मैंने एक कप चीनी ली है और एक ही कप पानी लिया है। मतलब gulab जामुन की जो चाशनी है, आपको बराबर मात्रा में चीनी और पानी को रखना है। अच्छा इसकी जो हम चाशनी यानी कि जो सिरप तैयार करेंगे उसको हमें तार वाला नहीं बनाना है। केवल आपको इतना ही ध्यान रखना है कि आप आप, आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा और जब तक आपकी चीनी अच्छे से घुल ना जाए जब तक आपको ये पका लेना है। मैंने यहाँ पर एकदम सिंपल सिरप बना के तैयार किया है, ना कोई इसमें केसर वगैरह डाला है, ना कोई इलायची पाउडर डाला है। आप चाहते हैं तो यहाँ पर इलायची पाउडर और केसर वगैरह कुछ भी डाल सकते हैं, इच्छा है आपकी। चीनी घुल चुकी है, चाशनी तैयार हो चुकी है। यहाँ पर कढ़ाई रख दी है, घी में बनाएँगे इस gulab जामुन को। तो मैं यहाँ पर पारस का शुद्ध देसी घी इस्तेमाल कर रही हूँ। शुद्ध देसी घी मैं अपने घर के घी को ही बोलती हूँ, मैं बाज़ार के घी को शुद्ध देसी घी नहीं बोलूँगी, ये मार्केट का नॉर्मल देसी घी है। कढ़ाई में डाल दिया है, धीरे धीरे गर्म होता रहेगा। यहाँ पर हम एक डो तैयार कर लेते हैं। तो 175 ग्राम का ये पैक था, मैंने टोटल यहाँ पे डाल लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये 125 ml का कप ले लिया है, क्योंकि gulab जामुन का जो डो बनाएँगे उसमें एक्यूरेट मेजरमेंट का होना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर टोटल 125 ग्राम पानी लिया है और यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके ही डालूँगी। कहने के लिए बोला जा रहा है कि 200 ग्राम जो आपका ये प्री मिक्स होगा उसमें आपका 175 ग्राम के जितना पानी चला जाएगा, बट मुझे नहीं लग रहा है जाएगा। तो मैं यहाँ पर ये थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ और आटे की जो कंसिस्टेंसी है उसको भी ध्यान में रख रही हूँ। हमें ये हाथों से नहीं बनाना है और इसको बहुत ज़्यादा दबा के नहीं बनाना है। ऐसा मान सकते हो कि इसमें पानी का छिड़काव सा देना है, इकट्ठा करके रख देना है। एक से डेढ़ चम्मच के जितना पानी मैंने बचा भी लिया है। अब हम इसको कवर कर देते हैं और करीब पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देते हैं। ज़्यादा देर के लिए नहीं छोड़ेंगे, पाँच सात मिनट में ये तैयार हो जाता है।
तो देखिए पाँच सात मिनट हो चुकी है और यहाँ पर ये अच्छे से तैयार हो रहा है। उसके बाद हम यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच के जितना घी ले लेते हैं। ये मैंने घर का ही घी लिया है अपना। और क्या करते हैं, पहले तो स्पून के ऊपर से इस डो को हम हटा लेते हैं और फिर हाथों को हल्का सा हम घी से ग्रीस कर लेंगे और इसको ना रफली सा ही इकट्ठा करेंगे। मतलब चिकना नहीं करना है एकदम से इसे, हमें मतलब इकट्ठा सा कर लेना है। जैसे हमने इसको स्पून से मिलाया था, अगर इसमें थोड़े बहुत लम्स रह गए होंगे तो वो यहाँ पर कवर हो जाएँगे। तो देखिए इस तरीके से हमें इसको तैयार कर लेना है। फिर हाथों को हमें थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेना है और इसकी इस तरीके की बॉल बना के तैयार कर लेनी है। बॉल बनानी है इसकी एकदम क्रैक फ्री, बिल्कुल भी इसमें क्रैक नहीं होना चाहिए, नहीं तो जब हम इसको घी के अंदर डालेंगे तो ये फट जाएँगे। तो आप चाहे तो यहाँ पर गोल gulab जामुन बना सकते हो या फिर इस तरीके से थोड़े से जो लंबे से ओवल आकार के आते हैं वो भी बना सकते हो। बट मैं आज यहाँ पर एकदम गोल आकार के ही gulab जामुन बना रही हूँ। तो देखिए बहुत ही आसानी से इसकी बॉल बनके तैयार हो रही है। आटा आपका भले ही फटा फटा लग रहा हो, लेकिन इसकी जो बॉल है ना एकदम चिकनी बनके तैयार हो जाएगी। अगर आटे को आपने ज़्यादा चिकना करने की कोशिश की तो क्या होगा, आपके gulab जामुन फट जाएँगे, ये अच्छे से ना बाइंड नहीं होंगे। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, एक बैच के gulab जामुन बना के तैयार कर लेती हूँ, क्योंकि इनको बनाना तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही है। तो जब तक हमारा ये एक बैच बन के तैयार होगा, जब तक मैं दूसरा बैच भी बना के तैयार कर लूँगी। टोटली यहाँ पर ढाई बैच के जितने जो है मतलब gulab जामुन बने थे। टाइम हो रहा है करीब ग्यारह बजे का और आज है निशान चढ़ाने वाला दिन, मतलब हमारे यहाँ पर जो झार बाबा है ना उनका मेला लग रहा है। तो मेरी सासू माँ अभी आई है, वो सुबह नाश्ता वगैरह भी नहीं किया था, तो चाय वगैरह का तो टाइम नहीं था। तो उधर मेरे हस्बैंड क्या कर रहे हैं, सासू माँ को दूध बना के दे रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर ना मेरा एक बैच जो है मतलब मैंने बना के तैयार कर लिया है। जो हमारा घी था वो भी हल्का सा गर्म हो चुका है। तो बचा हुआ जो ये डो है इसको कवर करके रख देते हैं, कहीं इस पर सूखी पपड़ी ना आ जाए। आपको ध्यान देना है घी के टेम्परेचर पर। घी का जो टेम्परेचर है यहाँ पर एकदम से ठंडा नहीं होना चाहिए और एकदम से गर्म भी नहीं होना चाहिए। जब ये हल्का सा ही गर्म रहेगा तभी हम इसमें एक एक करके gulab जामुन को डाल देंगे। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप परफेक्ट नहीं हो तो एक या दो gulab जामुन को पहले हल्का सा फ्राई करके देख ले। अगर सही जा रहे हैं तो बना ले, नहीं तो फिर उसमें थोड़ा बहुत और कुछ ना कुछ जुगाड़बाजी कर ही लेना चाहिए। वैसे इस प्री मिक्स से gulab जामुन बनाना मुझे सबसे ही ज़्यादा आसान लगा है। कोई आपको एग्जाम्पल या कोई भी मतलब थोड़ा बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे फटाफट से गोले बनाइए और घी के अंदर डाल दीजिए। तो देखिए जैसे आप यहाँ पे gulab जामुन को डालोगे आपको एकदम से ये छेड़ने नहीं है। जब आपको ऐसा लगे कि हल्के हल्के से ये सिकने लगे हैं या ऐसा लगे कि थोड़े बहुत gulab जामुन नीचे उठ मतलब उठ के नहीं आ रहे हैं, तो हल्का सा कोई स्पून ले लोगे छोटे आकार की लंबी सी और इसको ना हल्के हल्के घी को घुमाते रहोगे और इसी तरीके से घुमाते घुमाते आपको ये चार से पाँच मिनट के लिए गैस का फ्लेम एकदम लो और मीडियम करके सेक लेना है।
तो देखिए यहाँ पर जो है ना gulab जामुन सिक्के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अगर आपको gulab जामुन का थोड़ा सा कलर डार्क चाहिए तो इनको थोड़ा सा और भी सेक सकते हैं। लाइट चाहिए तो इनको थोड़ा सा पहले भी उतार सकते हैं, बट ये ना gulab जामुन का एकदम परफेक्ट कलर होता है। चाशनी में इनको मैंने डाल दिया है। जब आप gulab जामुन को चाशनी में डालोगे, जो चाशनी है उसका जो टेम्परेचर है एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए और एकदम से गर्म भी नहीं होना चाहिए। मतलब कुछ इस तरीके का होना चाहिए कि जैसे हम यहाँ पे gulab जामुन को डालेंगे, gulab जामुन डालने के बाद ये धीरे धीरे से फूलने शुरू हो जाए। अब मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने यहाँ पर ये दो बैच डाल दिए थे कि चाशनी ने मेरी ठंडी सी हो चुकी है, तो मैंने इसको ना हल्का सा गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मुझे gulab जामुन बनाते बनाते टाइम काफ़ी हो चुका है, लगभग में बारह सवा बारह बजे का टाइम हो रहा है। तो मेरे हस्बैंड ने कुकर में दाल रख दी है बनने के लिए, बोल लेते चल तू ये काम कर ले, दाल मैं रख देता हूँ, बनती रहेगी, खाना वाना बाद में बना लेंगे। यहाँ मेरा तीसरा बैच सीख ही रहा है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि चाशनी में gulab जामुन को जाए करीब आठ या फिर दस ही मिनट का टाइम हुआ है और gulab जामुन हमारे बहुत ही अच्छे से फूल रहे हैं। मतलब चाशनी में कुछ इस तरीके से फूल चुकी थी कि यहाँ पर मेरी ना चाशनी भी कम मुझे नज़र आ रही थी, तो मैंने यहाँ पर थोड़े से gulab जामुन निकाल लिए हैं, वो भी तैयार ही हो चुके हैं और तीसरा बैच डाल दिया है। इसको छोड़ देते हैं दो से तीन घंटे के लिए। तो जैसे ही मैंने इसको बीच में देखा, जो gulab जामुन थी वो बहुत ही अच्छे से फूलते आ रहे हैं, साथ में जो चाशनी थी वो भी कम पड़ती जा रही थी। अब gulab जामुन को अच्छे से फूलने के लिए चाशनी का अच्छी मात्रा में होना भी ज़रूरी है। तो चाशनी का मैं आपको कोई मेज़रमेंट या क्वांटिटी सही नहीं बताऊंगी, चाशनी आप दोबारा से भी बना के इसमें डाल सकते हो। तो जो ये gulab जामुन थे इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक बाउल में और यहाँ पर मैं थोड़ी सी चाशनी बना के डाल दूँगी। मतलब वही जैसे हमने यहाँ पर एक कप चीनी ली है, एक कप पानी डाल के हमें चाशनी बना लेनी है। तो मैंने यहाँ पर ये चाशनी डाल दी और उनको छोड़ दिया है दो से तीन घंटे के लिए। तो मैंने तो ये दोपहर में बनाए थे। दोपहर का खाना वाना खाने के बाद, सारा काम धंधा निपटाने के बाद अब टाइम हो रहा है करीब पाँच साढ़े पाँच बजे का। तो चलिए gulab जामुन की रेसिपी को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं gulab जामुन ना बनके तैयार हो चुके हैं। हालांकि इसमें से पाँच छः gulab जामुन हम निकाल भी चुके हैं, क्योंकि हमने दोपहर में भोग लगाया था ना, तो तभी हमने निकाल लिए थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए gulab जामुन हमारे अच्छे से तैयार हो रहे हैं। अगर मैं इनको दबा रही हूँ तो बिल्कुल एकदम गुलगुले बहुत ही अच्छे से ये दब भी रहे हैं। इनमें गांठ नहीं बनी है, ये फ्लैट नहीं हुए हैं, इनकी ऊपर से पपड़ी उतर भी नहीं रही है। कितनी बार gulab जामुन की पपड़ी से उतर जाती है। और ये जो gulab जामुन देख रहे हैं इसको मैंने बहुत ही लाइट सा सेक के देखा था कि देखती हूँ, मतलब फॉर एग्जांपल अपने ही लिए कि देखती हूँ ये सही रहेगा कि नहीं रहेगा। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है अगर हम इनका कलर थोड़ा सा लाइट रखेंगे तो ये ज़्यादा ना सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन फूलते बहुत ज़्यादा हैं। तो ये कलर मुझे बहुत ही बेस्ट लगता है gulab जामुन का, एकदम gulab जामुन के जैसा, मार्केट के जैसा ही आया हुआ है।
तो यहाँ पर एक प्लेट में मैंने इनको सर्व कर दिया है और बहुत ही बढ़िया ये हमारे gulab जामुन बन के तैयार हो चुके हैं। तो कोई gulab जामुन आपको थोड़ा मोटा दिख रहा होगा, कोई पतला सा भी दिख रहा होगा, वो इस वजह से दिखता है क्योंकि मेरी मतलब जो मैं काम करती हूँ, मैं कढ़ाई पे खड़ी थी तो बाकी gulab जामुन मेरे हस्बैंड ने बनाए थे तो वो थोड़े से मोटे बनाते हैं और मैं थोड़े छोटे साइज़ के बनाती हूँ। अब मैं एक gulab जामुन आपको अंदर से काट के भी दिखा देती हूँ, क्योंकि जब तक आपको अंदर से कटा हुआ नहीं दिखेगा तो आपको इसका असली टेक्सचर का पता नहीं लगेगा। तो देखिए वही जाली बन के आ रही है, कोई भी गांठ नहीं बनी है, बल्कि अंदर जो हल्का पीला पीला सा निकलता है ना, मतलब इस तरीके का भी ये gulab जामुन बन के तैयार हो चुका है। सच मानिए मुझे खुद भी यकीन नहीं था कि मतलब इतने परफेक्ट बन जाएंगे, अच्छे बन जाते हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वास्तव में रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है। ये gulab जामुन मैं ये बोलूँगी कि मार्केट से ज़्यादा अच्छे बने हैं। मैं मीठे खाने की शौकीन नहीं हूँ और नॉर्मली अगर मैं मार्केट के gulab जामुन खाती हूँ तो एक gulab जामुन से ज़्यादा नहीं खा पाऊँगी, इनको मैं पाँच छः भी खा लूँगी। मतलब ये बहुत ज़्यादा मीठे भी नहीं लगते हैं और बहुत ज़्यादा ना ऐसे घुले घुले से भी नहीं लगते हैं खाने में, यानी कि टेस्टी लगते हैं। जैसे मैं इनको दबा के दिखा रही थी तो अंदर तक इनमें जूस भर चुका है, है कि नहीं। तो इससे अच्छी और क्या रेसिपी होगी आपके लिए gulab जामुन की। तो मैंने तो ये gulab जामुन अपने घर में बना के तैयार कर लिए हैं। रक्षाबंधन आ ही रही है, कल या फिर परसों में रक्षाबंधन हमारी हो ही जाएगी, तो आप भी अपने रक्षाबंधन के लिए इस gulab जामुन की रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो राधे राधे दोस्तों, मिलती हूँ अच्छी रेसिपी में।